आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, अभी हम एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन करेंगे जो कह रहा है if a one plus a two cos two x plus a three sine square x equals to zero be true for all x, then a one, a two, a three can be uniquely determined. True और False? ये बोल रहा है क्या ए वन, ए टू और a3 के यूनिक आंसर्स आएंगे? देखते हैं। इस एक्सप्रेशन को सबसे पहले हम सिंप्लीफाई करेंगे, ऐसे हम नहीं बता सकते। सॉल्यूशन एक्सप्रेशन क्या है, a one plus a two cos two x plus a three sine square x equals to zero. अब यहाँ एक्स का टर्म है, यहाँ टू एक्स का है, सो अभी यूनिफॉर्मिटी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसको यूनिफॉर्म करेंगे। कैसे? कॉस टू एक्स क्या होता है, cos two x is cos square minus sine square x, और इसको साइन के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं हम, one minus two sine square x. So sine square x क्या हो जाएगा, one minus cos two x by two. So हम साइन स्क्वायर एक्स की जगह क्या लिख सकते हैं, cos two x plus a three one minus cos two x by two. अभी पूरा ये लीनियर टर्म आ गया अपने पास, डिग्री एक्स की क्या होगी, वन। सो सॉल्व करते हैं, a one plus two x plus a three by two minus a three by two cos two x. This implies a one plus a three by two plus cos two x common ले लेते हैं into a two minus a three equals to zero. Okay, ये क्वेश्चन आ गया। अब ये कह रहा है ये ट्रू है, ठीक है, ओके, इसका मतलब है ये जो लेफ्ट हैंड वाला एक्सप्रेशन है ये हमेशा ज़ीरो है। हाँ, हो सकता है ज़ीरो है, कॉस एक्स की कोई वैल्यू होगी जिससे ज़ीरो हो जाएगा, बट ये कह रहा है फॉर ऑल एक्स, हर एक्स के लिए ज़ीरो है, ऐसे कैसे हो सकता है? हर एक्स के लिए ज़ीरो है मतलब इसको भी ज़ीरो होना पड़ेगा और इसको भी ज़ीरो होना पड़ेगा, तभी तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो होगा। सो ए वन की वैल्यू क्या आ गई अपने पास, minus a three by two, और ए टू की वैल्यू क्या आ गई, a three by two. Yes, let से मैं ए थ्री को टी लेता हूँ, ठीक है। सो ए वन की वैल्यू क्या आ गई, minus t by two, a two की वैल्यू क्या आ गई, टी बाई टू, और a3 तो टी ही है। अब मेरे को आप ये बताओ क्या ये यूनिक है? यार मैं टी के जगह मैं वन डालूँ तो क्या होगा, minus one by two, one by two और वन। टी के जगह टू डालूँ तो क्या होगा, minus two by two, two by two. T की जगह मैं फाइव भी डाल सकता हूँ, minus five by two, five by two and five. फिर भी मेरा ये आएगा क्योंकि ये मैंने इस एक्सप्रेशन से सॉल्व किया है, जब a3 को मैंने टी डाला है। आप डाल के देख लो, माइनस फाइव वाले को डालते हैं, ठीक है। फाइव वाले में क्या होगा, ए वन, ए वन क्या है, minus t by two, that is five by two plus a three by two, a three by two क्या है, a3 क्या है, t, t by two, zero plus cos two x, a two, a two क्या है, t by two, that is five by two minus a three by two, a three क्या है, फाइव, ज़ीरो। हमेशा ये वैल्यू ज़ीरो आएगी, बट ये यूनिक सॉल्यूशन नहीं है। आप टी की वैल्यूज़ को चेंज करते रहो, सो आपके पास अलग-अलग आंसर्स आते रहेंगे a one, a two, a three के। सो ये यूनिकली डिटरमाइंड नहीं है। So this is a false statement, so it's false.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।